हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे। सुबह सुबह की पावन वेला के दिव्य कार्यक्रम ज्योतिष दिशा सत्य की राह में जबरदस्त स्वागत है आप सबका। आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi. कहते हैं गुरु मत कहा करिए, इस ब्रह्मांड में गुरु के अलावा और कोई गुरु नहीं होता और गुरुओं की गुरु होती हमारी माँ ही है। तो समस्त मातृशक्तियों को खूब सारा सादर प्रणाम और आपके चरणों में बार बार वंदन। इस धरा की समस्त मातृशक्तियां हमारे आपके शरीर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार करें। एक बार आंख बंद कर लीजिए हमारे साथ एक मिनट के लिए, और ये प्रार्थना है, अचानक से दिमाग में आया, आप लोगों के साथ मैं भी कर लेता हूँ। इस ब्रह्मांड की समस्त मातृशक्तियाँ, जो नारी शक्ति है, वो सकारात्मक रूप से आपको संचालित करे, अपनी स्नेहात्मक ऊर्जा आप तक प्रेषित करे, आपके देखभाल का बीड़ा ले, आपके अंदर श्रद्धा, दया आदि जैसे स्त्री संज्ञक गुणों का विकास करे। जानते हैं स्त्री संज्ञक गुण ही पूर्ण गुण है। ऐसी प्रार्थना करके आज के विषय पर हम आते हैं। शारीरिक रूप से स्वस्थ रहना और प्रसन्नचित रहना यह बिरलों को ही संभव होता है, हर किसी को यह संभव नहीं है। और अगर आप ऐसे हैं तो आप परम भाग्यशाली हैं, लेकिन अगर आप ऐसे नहीं हैं, स्वस्थ नहीं हैं शारीरिक और मानसिक रूप से, तो आज के ब्रह्मास्त्र का वेट करिएगा। एक दिव्य ब्रह्मास्त्र हम आप तक पहुंचाएंगे और इस ब्रह्मास्त्र का जो आपको विशेष लाभ होगा वो खुद अपने आप में ऐतिहासिक होगा।
चलिए आज के पंचांग से आप लोगों का परिचय कराते हैं। कार्तिक माह कृष्ण पक्ष नवमी तिथि सुबह सात बजकर नौ मिनट तक, उसके बाद दसवीं, अर्थात आज दो दो तिथियां हैं। चंद्रमा singh राशि में, नक्षत्र मघा है। मघा नक्षत्र का स्वामी केतु होता है, तो आज के पूरे दिन के महादशा स्वामी केतु हैं। अगर आपकी कुंडली में केतु योग कारक है तो निश्चित रूप से आज का दिन आपके लिए ऐतिहासिक है। आज का दिन आपका दिन है। अब जानते हैं आज का राहु काल, लेकिन पहले योग समझ लीजिए। सुबह आठ बजकर तिरपन मिनट से ब्रह्मा योग आरंभ होगा। तदनुसार दिनांक 2 नवंबर दिन शुक्रवार, राहु काल का समय सुबह दस बजकर तीस मिनट से बारह बजे तक। राहु काल में किसी भी नए और शुभ काम का आरंभ नहीं करना चाहिए और गुलिक काल रहेगा सुबह सात बजकर तीस मिनट से नौ बजे तक। इसमें आप जो चाहें कर सकते हैं, हर एक काम आपके बनते जाते हैं, आपको परम शुभता मिलती जाती है। सूर्य शुक्र तुला राशि में, बृहस्पति बुध vrishchik राशि में, शनि dhanu में, मंगल केतु makar में, राहु kark राशि में, चंद्रमा singh राशि में, मघा नक्षत्र में। इन्हीं ग्रहों पर आधारित आपके पूरे दिन का हाल एक साथ आपके एस्ट्रो फ्रेंड के साथ आपको पता चल जाता है। अगर आप शारीरिक रूप से परेशान रहते हैं, आपको कोई बीमारी है, कोई समस्या है, कोई परेशानी है, कोई भी हो, ए टू जेड, किसी भी बीमारी का नाम मैं नहीं ले रहा हूं, तो हर बीमारी को लेते हैं, या आप प्रसन्न नहीं रहते हैं, आपके अंदर प्रसन्नता का ही अभाव है, जैसे खुशी आपके चेहरे का पता भूल गई हो, मुस्कान आपके होठों तक आने को तरसे। तो आज का ब्रह्मास्त्र जस्ट फॉर यू। चलिए शुरुआत करते हैं mesh राशि से। आज mesh वालों के लिए नई नौकरी का सौगात प्राप्त होगा। बाहर घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। मां के स्वास्थ्य में चला आ रहा दोष खत्म हो जाएगा। आज शादी तय हो सकती है। आर्थिक ऊंचाई शाम पांच बजे के बाद छूने जाएंगे। व्यापार के फैसले बेहतरीन साबित होंगे। क्या करना चाहिए आज? आज किसी पेड़ के नीचे थोड़ा सा आटा डाल दीजिएगा। पीला रंग शुभ, इकसठ प्रतिशत का भाग्य है। क्या नहीं करना है आज? बाइक, दोपहिया वाहन आदि से लंबी यात्रा ना करिएगा। वृषभ राशि, हर रुका काम आज गति पकड़ेगा। चल अचल संपत्ति से मुक्ति मिलेगी। लाभ की स्थिति बनती ही जाएगी। विदेश से शुभ संदेश की प्राप्ति होगी। कला क्षेत्र में किसी का साथ मिलेगा। अधूरे कार्य आज चलने शुरू हो जाएंगे। किसी बहुत बड़ी समस्या से मुक्ति मिलेगी। अगर आपकी राशि वृषभ है तो आज सरकारी क्षेत्र से थोड़ा सा आपको सावधान रहना होगा। क्या विशेष करना चाहिए? आज वृषभ वाले बड़ों के चरणों को हाथ लगा लें। क्या नहीं करना है आज? आज बाहर का भोजन अवॉइड करना है। काला रंग शुभ, चौवन प्रतिशत का भाग्य है। mithun राशि, पुराना प्रोजेक्ट आज अचानक से रुक सकता है। दोपहर बारह बजे के बाद मन निगेटिव हो सकता है। आज mithun राशि वाले वाहन से चोट आदि खा सकते हैं। बहुत सावधानी के साथ गति सीमा का ध्यान रखकर वाहन चलाइएगा। अगर आप mithun राशि के हैं तो दोस्तों से थोड़ा सावधान रहिएगा, ज्यादा खुलने की आवश्यकता नहीं है। आज mithun राशि वालों को बाहरी विवादों से बच के रहना चाहिए। क्या विशेष करें? किसी जानवर को कुछ चारा दे दीजिएगा, खाने की चीज। क्या नहीं करना है? आज बच्चों से ज्यादा उलझना नहीं है। हरा रंग शुभ है, बासठ प्रतिशत का भाग्य है। kark राशि, चंचल मन आज कुछ छूट जाएगा, ब्रेकअप हो सकता है। आज का दिन थोड़ा कष्टदायक जा सकता है। रुपए पैसे के लेन देन में सावधानी नहीं बरतेंगे तो नुकसान उठाएंगे। व्यापारिक फैसले उल्टे साबित हो सकते हैं। किसी पुरानी समस्या से आज जूझना पड़ सकता है। अगर आपकी राशि kark है तो बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है, बहुत ध्यान देने की आवश्यकता है। क्या विशेष करना चाहिए? आज निर्णय शीघ्रता से लीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज हर किसी पे भरोसा नहीं करना है। गुलाबी रंग शुभ, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य है। singh राशि, पति पत्नी के बीच कुछ तालमेल गड़बड़ हो सकता है। अधूरे संबंध आज पूर्णता को प्राप्त करेंगे। शादी ब्याह का मसला हल होगा।
किसी अजनबी के साथ कुछ दिक्कत हो सकती है। आज singh राशि वालों को अपने आप पर बहुत नियंत्रण रखना होगा। खान पान के मामले में स्वास्थ्य गड़बड़ होगा। बड़े फैसले भी टालने की आवश्यकता है। क्या विशेष करना चाहिए? आज नीला रंग का रुमाल कोई अपने पास रख लें। क्या नहीं करना है? आज विश्वास नहीं तोड़ना है। नीला रंग शुभ है, तिरपन प्रतिशत का भाग्य है। kanya राशि, प्रत्येक क्षेत्र में आपकी तूती बोलेगी। रुके संबंध आज मजबूत होंगे। भाई बहन के बीच टकराव खत्म होगा। कला क्षेत्र से ख्याति अर्जित करेंगे। शिक्षा में विशेष लाभ मिलेगा। संपत्ति आज बिक सकती है। आज kanya राशि वाले यात्रा में सावधानी बरतें। प्रेम संबंधों में जल्दीबाजी ठीक नहीं है। आज kanya राशि वालों को क्या करना चाहिए? अपने हेल्थ का बहुत ध्यान रखना चाहिए। ठीक? प्रॉमिस? यस। क्या नहीं करना है? आज किसी को ना मत कहिएगा। गुलाबी रंग शुभ, पचास प्रतिशत का भाग्य है। tula, लिब्रा, आज tula राशि वाले अपने अंदर एक ऊर्जा महसूस करेंगे। बड़े काम, बड़ा प्रोजेक्ट आज आरंभ कर सकते हैं। राजनीति के क्षेत्र में आपकी तूती बोलेगी। आज खुद को कंप्लीट पाएंगे। अगर आपकी राशि tula है तो शादी तय हो सकती है। शादीशुदा जीवन में थोड़ा शक को आज कम करेंगे तो अच्छा रहेगा। आज tula राशि वाले माता के स्वास्थ्य पर कुछ खर्च करना पड़ सकता है। कोई बात नहीं, उन्हीं का दिया है। क्या विशेष करें? आज वादा जरूर पूरा करें। याद करिए किससे क्या वादा किया था। क्या नहीं करना है? आज tula राशि वालों को ज्यादा चंचल नहीं रहना है। सफेद रंग शुभ, छप्पन प्रतिशत का भाग्य है। vrishchik, बड़ी समस्या से आज मुक्ति मिलेगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से आज मजबूत होंगे। आने वाले समय को लेकर के आज बहुत अच्छा महसूस करेंगे। धन सदैव आपके पास भरपूर रहेगा। पुरानी समस्याओं से बाहर निकलने का एक अच्छा मौका मिलेगा। आज बड़ा प्रोजेक्ट पर हां किया जा सकता है।
क्या विशेष करना चाहिए vrishchik वालों को? आज बजरंग बली का ध्यान कर लीजिए अभी एक मिनट के लिए। क्या नहीं करना है? उधार किसी को नहीं देना है। बादामी रंग शुभ, पचपन पचास प्रतिशत का भाग्य है, फिफ्टी। धनु राशि, संपत्ति विवाद से बाहर निकलेंगे। भाई बहन के बीच टकराव खत्म हो जाएगा। नए साल की तैयारियों में जुट जाएंगे। अच्छे से दिवाली मना पाएंगे। धनु राशि वालों की पुरानी समस्या, सरकारी समस्या दूर हो जाएगी। व्यापारिक फैसले बहुत अच्छे से ले सकते हैं। आज धनु राशि वालों के लिए पिता के साथ चला रहा विवाद भी खत्म कर लेंगे। आज धनु राशि वाले पुरानी किसी समस्या से बाहर निकलने में महिला मित्र की सहायता ले लेंगे। क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि धनु है तो आज अपने फैसले खुद से ले लीजिए। क्या नहीं करना है? हड़बड़ाहट नहीं दिखाना है। हरा रंग शुभ है, छाछठ प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, क्रोध अहित कर सकता है। पति पत्नी के बीच तालमेल बिठाने का प्रयास करें। अपने जीवन में ज्यादा दूसरों की दखलंदाजी बर्दाश्त न करिए। और अगर आज आपने करवा दिया दखलंदाजी व्यक्तिगत जीवन में तो मामला गड़बड़ है। मकर राशि वालों के लिए एक्टिंग क्षेत्र में आज दरवाजे खुलेंगे। कोई आज आपको ऑफर कर सकता है। For actresses and actors. आज मकर राशि वालों के लिए कॉलेज में आपकी ख्याति प्रसिद्धि बढ़ती देख रहे हैं। क्या विशेष करना चाहिए? सुबह जल्दी उठना चाहिए। क्या नहीं करना है? आज देर तक मत जागिएगा। भूरा रंग शुभ, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य है। कुंभ राशि, विदेश से अद्भुत लाभ मिलने जा रहा है। आज का दिन आपके लिए अकस्मात धन प्राप्ति का रहेगा। थोड़ा अपने आप को और प्रभावशाली बनाने का प्रयास करिए और इफेक्टिव बनाइएगा, आपका प्रभाव पड़े। जल्दी किसी के झांसे में नहीं आना है, थोड़ा सा सावधान रहिएगा, आप धोखा खाने वाले हैं रिलेशनशिप में भी और प्रोफेशनल वे में भी। क्या करना चाहिए? आज शिव का ध्यान जरूर करिएगा। क्या नहीं करना है? अगर आपकी राशि कुंभ है तो आज काला रंग न पहनिएगा। लाल रंग की शुभता है, अड़सठ प्रतिशत का भाग्य है। अंतिम राशि meen.
रुपए के लेन देन में आज बहुत सावधानी बरतनी है। आज meen राशि वालों के लिए हेल्थ का इशू क्रिएट हो सकता है। स्टमक से संबंधित प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं। अगर आपकी राशि meen है तो जल्दी कमाने के चक्कर में ना पड़िएगा। आज meen राशि वाले खिलाड़ी लोग जो प्लेयर्स हैं उनके लिए बम बम दिन है। जय जय है। आपके भाई का है या आपके बेटे का है वो आप देख लीजिएगा। और अगर आपकी राशि meen है तो संपत्ति विवाद से आज अपने आप को बचाने का प्रयास करिएगा, जरूर लाभ मिलेगा। क्या विशेष करना चाहिए? आज दोस्त पर भरोसा किया जा सकता है। क्या नहीं करना है? आज meen राशि वालों को अपना धन किसी को नहीं देना है। बैंगनी रंग शुभ है, इकसठ प्रतिशत का भाग्य साथ देगा। बताएंगे आज के ब्रह्मास्त्र में कि कैसे दिवाली के एक खास दिए का इस्तेमाल शारीरिक और मानसिक रूप से आपको स्वस्थ कर सकता है। आप सुंदर दिख सकते हैं अंदर से भी। थोड़ा इंतजार करिएगा, पहले आज की सक्सेस की। उल्टे पांव की मिट्टी हल्का सा छूकर और माथे पर लगा लें, फिर अपने घर से प्रस्थान करें। चलिए जानते हैं आज का भाग्याक्षर। mesh वाक्षर वृषभ आ mithun साक्षर kark ऋषि वाला री singh वाक्षर kanya जा tula धाक्षर vrishchik हा dhanu ताक्षर makar का कुंभ नाक्षर और meen बा। खास भाग्याक्षर आपका अपना है। जी हाँ, meen का बा ही है, मुझे वा लगा बाद में। अब जानते हैं आज का दिव्यतम ब्रह्मास्त्र। तो कैसे पाएं सुंदर स्वस्थ शरीर, यह आज का हमारा विषय है। सुंदरता की तो कोई परिभाषा नहीं है, लेकिन जहां तक मैं समझता हूं नयन नक्श का शार्प रहना यह शुभ ग्रहों का प्रभाव होता है। किसी को देखकर अगर हम आकर्षित महसूस करते हैं, उसकी तरफ खींचते हैं, तो शार्प फीचर्स जो बनते हैं किसी के बहुत अच्छे शरीर की वजह से, वही सुंदरता है। रंग महत्वपूर्ण नहीं होता है। जो चीज अट्रैक्ट करती है वो सकारात्मकता है, शुभ ग्रहीय प्रभाव है। कुछ भी हो सकता है। 110, 120 किलो की भी महिला और पुरुष आपके आकर्षण के केंद्र में आ सकते हैं। 50 साल के बुजुर्ग से भी शारीरिक मानसिक आकर्षण हो सकता है। एनीथिंग कैन बी हैपन। मूल है सकारात्मकता, जिसने आपको खींचा, जिससे आप खींचे, ये सुंदर सुंदर शरीर है। ऑब्वियसली आप स्वस्थ होंगे तो बहुत बड़ी बात है। तो आइए आज बताते हैं, हम ग्रहों पर नहीं जाएंगे, सीधे उपाय पे आते हैं। आपकी स्क्रीन पर है 108 नीम के पत्ते लेना है, साथ ही एक कटोरी में थोड़ा सा नमक ले लीजिए, पत्ते रख दीजिए उसमें, सामने रख कर एक माला गायत्री मंत्र का जाप करें हमारे साथ। इसी समय एक बार बोल दीजिए, दोहरा लीजिए। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। एक माला 108 बार, और उसके बाद इसके सामने घी का दिया रख दीजिएगा। 108 पत्ती, नमक, एक माला गायत्री जाप, फिर घी का एक दिया रख दीजिए। दीपक जब शांत हो जाए अपने आप, तो इस सामग्री को घर के पश्चिम दिशा में कहीं मिट्टी में दबा दीजिएगा, कटोरी वापस ले आइएगा। ये प्रयोग करिए, तत्काल इसका लाभ देखिए और शुभता का आनंद उठाइए। दो जानकारियां लगे हाथ जल्दी से। एक, अतृप्त आत्माएं हमारी हॉन्टेड सीरीज फिर से लॉन्च होने के लिए तैयार है। फरवरी में पहला एपिसोड टेलीकास्ट करेंगे। शूटिंग शुरू होने जा रही है। इसमें हम आत्माओं से, प्रेतात्माओं से डायरेक्ट कम्युनिकेट करेंगे, बातचीत करेंगे और उनकी मुक्ति का हम कुछ रास्ता निकालेंगे। वो हमारी जिम्मेदारी है। आप इसमें फ्रंट पर आए ना आए, आपका नाम, आपका स्थान कुछ भी इसमें बोला नहीं जाएगा, सब कुछ गोपनीय रहेगा, तो आप इसकी चिंता मत करिएगा। बहुत शुक्रिया। और हाँ, दाम्पत्य जीवन की शुभता चाहिए तो यज्ञ 19 नवंबर का याद है ना। नमस्कार, शुभ दिन की मंगल कामना।
आए दिन झगड़ा, आए दिन लड़ाई, हर एक पति पत्नी के जीवन में क्या यही एक सच्चाई है? जब देखो तब बेडरूम में गए नहीं कि फाइट शुरू, कभी सास की वजह से, कभी ननद की वजह से, तो कभी पापा की वजह से, कभी मम्मा की वजह से। क्या कारण है? अगर इस प्रकार की झंझावात से, तूफान से आप हर रोज दो दो करते हैं, देखिए कैसे लड़ रहे हैं, ये क्या है? 19 नवंबर दिन सोमवार, तुलसी विवाह का दिन, एक ऐसा दिव्य यज्ञ करवाने जा रहा हूं जहां पर प्रकृति की इस प्रकार की नकारात्मक शक्तियों को भी परास्त करने का एक उद्यम करेंगे हम और आप मिलकर के। अगर इस प्रकार की दिक्कत आपके या आपके किसी भी रिलेटिव के जीवन में है तो बिना विलंब किए तत्काल कॉल करिए। नंबर्स याद है? बता दें? चलिए, बताना क्या है, नीचे लिखा है, पढ़ लीजिएगा। इन नंबर्स पे कॉल करके रजिस्ट्रेशन करवाइए और 19 नवंबर को बाल बच्चों सहित आइए, पति पत्नी आए और इस यज्ञ का हिस्सा बन करके अपने दाम्पत्य जीवन को सफल और सुखद बनाएं। धन्यवाद, नमस्कार।
जय श्री राधे। AstroFriend Santosh Santoshi ji के द्वारा जन कल्याण और प्राणियों के खुशहाल जीवन के लिए एक महायज्ञ का आयोजन किया जा रहा है। इस महायज्ञ में हर एक हवन कुंड पर एक ब्राह्मण द्वारा आपकी कुंडली के ग्रहों के अनुसार मंत्र जाप और आहुति की व्यवस्था होगी। हमारा उद्देश्य जन कल्याण के साथ साथ राष्ट्र निर्माण और कल्याण भी है, जिसके लिए अलग से कुंड और ब्राह्मण निर्धारित किए जाएंगे जो santoshi ji के मार्गदर्शन में मंत्र जाप करेंगे। इस आयोजन का हिस्सा बनने के लिए आप हमारे दिए गए नंबर्स पर कॉल और व्हाट्सएप के द्वारा पूरी जानकारी ले सकते हैं और अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। हमारे नंबर्स हैं nine five six zero four four seven zero zero zero, nine nine one zero two nine One eight five zero nine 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 zero two four zero nine nine. Delhi और एनसीआर में रहने वालों के लिए खुशखबरी, आप अपना रजिस्ट्रेशन हमारे कार्यालय पर आकर भी करा सकते हैं। हमारा पता है B thirty five G M one, Shalimar garden extension two, Sahibabad, Ghaziabad, Uttar Pradesh. यज्ञ के लिए रजिस्ट्रेशन पहले आओ पहले पाओ के आधार पर होगा।